Welcome to Pure Cooking. इस वीडियो में मैं Quick Mutton Masala की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। यानी कि ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार होने वाला Mutton Masala है। ये प्रेशर कुकर में ही बन जाता है और बहुत जल्दी, तो झटपट अगर मेहमान आ जाएं तो बनाने के लिए बहुत ही अच्छी रेसिपी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं Quick Mutton Masala. तो इसके लिए मैंने यहाँ पे प्रेशर कुकर में 150 ग्राम oil डाल लिया है। इसमें 2 Eilachi, 2 लौंग, 1/4 टीस्पून Shah zeera, 1 इंच की cinnamon stick और 1 bay leaf add किया है। अब इसमें 2 मीडियम साइज़ की अनियन ऐड करेंगे और अनियन को अच्छे से फ्राई करेंगे। इतना फ्राई करना है कि अनियन थोड़ा सा ट्रांसलूसेंट हो जाए, अपना कलर चेंज करना शुरू कर दे, तब तक हमें इसे फ्राई कर लेना है प्याज को। देखिए अब फुल फ्लेम पर ही मैं प्याज को भून रही हूँ और देख सकते हैं आप थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो गया है। पहले हमने डाला था उससे पक गई है प्याज। अब तो इसमें मैं 2 teaspoon ginger garlic paste add कर रही हूँ। तो 500 ग्राम मटन मैंने यूज़ किया है ये रेसिपी में, तो उसके हिसाब से मसाले हैं, तो आप देख लें आपका मटन कितना है। तो अब ये जिंजर गार्लिक पेस्ट भी हम अच्छे से भून लेंगे इसमें प्याज में ही। अब देखिए इसमें जो बाकी के मसाले थे वो भी मैं ऐड करूँगी। तो हाफ टी स्पून turmeric powder है, सॉल्ट टू टेस्ट है, 2 teaspoon red chilli powder, 1 teaspoon dhaniya powder और 1 टीस्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर है। अब मसाले जले नहीं, इसके लिए मैं इसमें सिर्फ 2 टीस्पून पानी ऐड कर रही हूँ। इस तरह से पानी ऐड करने से जब बघार में हम पानी ऐड करते हैं तो एक तो मसाले जलते नहीं हैं और सालन का कलर बहुत ही अच्छा आता है। तो इस टेक्निक को यूज़ करके देखें आप। अब ये देखिए मसाला हम अच्छे से पहले पका लेंगे। अब देखिए मसाला अच्छे से अब पक गया है। तो अब हम इसमें मटन ऐड करेंगे। तो 500 ग्राम मटन मैंने लेके धो के छन्नी में रख दिया था ताकि एक्सेस वाटर निकल जाए। और इसे ये बोन वाला मटन है, विद बोन मटन है। अगर आप बोनलेस पसंद करते हैं तो बोनलेस यूज़ करें, लेकिन मटन बोन वाला अच्छा लगता है ऐसे ग्रेवी की रेसिपीज़ में। देखिए अब मैंने इसे इतना भून लिया है कि इसका कलर चेंज हो गया है। तो अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो 1 गिलास मैंने पानी ऐड किया है और इसे प्रेशर कुक कर लेंगे 4 से 5 विजिल होने तक। पूरा नहीं गलाना है मटन को, एक 60% पकने तक पका लेंगे क्योंकि मसालों में भी मटन पकेगा। तो देखिए अब अच्छे से <clears throat> pressure release होने के बाद ही मैंने इसे खोला है। अब हम अच्छे से इसको प्याज को मैश करेंगे थोड़ी देर। अब मैंने ग्राइंडर में 2 टमाटर ले लिए हैं और उसे पीस लिया है, पेस्ट बना लिया है बेसिकली टमाटरों का। अगर आप चाहते हैं कि आपको टमाटर ग्रेवी में डालने के बाद में पता ना चले, यानी किसी को पता ना चले कि आपने ग्राइंडर टमाटर यूज़ किया है, उसके छिलके वगैरह नहीं दिखने चाहते हैं आपके उसके छिलके और बीज वगैरह ना दिखें तो आप इस तरह से पीस के ऐड कर दें तो किसी को पता भी नहीं चलेगा और ग्रेवी बहुत थिक बनती है टमाटर डालने की वजह से और खट्टापन भी आता है। देखिए टमाटर जैसे ही पकना शुरू हो गए हैं, मैं इसमें 100 ग्राम कोकोनट पाउडर ऐड कर रही हूँ। मैंने इसे भूना नहीं है क्योंकि ये क्विक रेसिपी है। कोई कोकोनट डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर किसी भी सुपर मार्केट में मिल जाता है आसानी से, लेकिन अगर आपके पास में नहीं हो तो आप ग्राइंडर में 100 ग्राम खोपरा पीस कर ऐड कर लें। अब स्टोव की फ्लेम बिल्कुल मैंने कम कर दी है और 200 ग्राम दही को मैंने बिल्कुल अच्छे से फेंट लिया है और थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें ऐड करेंगे। जो ये सालन का बेस है वो दही और प्याज और टमाटर से मिलके बहुत ही अच्छा बनेगा। देखिए थोड़ा थोड़ा करके डालने से क्या होगा कि टमाटर है इस ग्रेवी में तो दही फटेगा नहीं। अगर आप एक साथ डाल देंगे तो फटने के चांसेस हो सकते हैं दही के। अब दही मैंने सारा थोड़ा थोड़ा करके 200 ग्राम दही इसमें ऐड कर लिया। अब अच्छे से हम इसको मिक्स कर देंगे। अब हम इसे फिर से प्रेशर कुक कर लेंगे, यानी कि ढक्कन लगा देंगे कुकर का। 2 विजिल होने तक हम इसे फुल फ्लेम पर पकाएंगे और उसके बाद में स्टोव की फ्लेम 2 मिनट के लिए लो करके पकाएंगे। उसके बाद में प्रेशर रिलीज़ होने के बाद में ही खोल के देखें। देखिए कितना अच्छा सालन बनकर तैयार हो गया है। ऑयल भी अब सेपरेट हो गया है। बहुत ही अच्छा सालन बन गया है। इस तरह से पकाने से मसालों का सालन लो फ्लेम पर 2 मिनट के लिए बहुत ही अच्छा बनता है। और उसके बाद में जब प्रेशर रिलीज़ हो तो तब आप इसे खोल कर देख लें। देखिए अब सालन बनकर तैयार हो गया है। तो मैं इसमें होममेड है ये मेरे पास Mutton Masala, ये ऑप्शनल है। अगर आप बाहर का मसाला खाते हैं तो वो यूज़ कीजिए, लेकिन अगर आप होममेड Mutton Masala की रेसिपी देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताइए, इंशाल्लाह मैं शेयर करूँगी। और साथ ही में मैंने 3 ग्रीन चिलीज़ ऐड कर दी और थोड़ा सा कोरिएंडर लीफ और इसे सर्व कर देंगे। इसे आप रुमाली रोटी नान के साथ में या सादी रोटी के साथ में और या बघारे खाने के साथ में सर्व कर सकते हैं। इसकी रेसिपी मेरे चैनल पे है, आप ज़रूर देखें। तो अगर आपको मेरा ये झटपट क्विक मटन मसाले की रेसिपी पसंद आई तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए Pure Cooking चैनल को अगर आपने अभी तक नहीं किया है। और ज़रूर बना के देखिए ये मेरा mutton masala. Thanks for watching.